Hello and welcome दोस्तों, मैं अंश और आपके अपने यूट्यूब चैनल Alwaysstudy में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं फिर से मनुष्य के जो आँख होती हैं, नेत्र होते हैं, उनके बारे में, और ये हम लोग क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। हमने आपको पिछले पार्ट पाँच तक बताया, ये पार्ट सात है। अगर आपने पार्ट छः तक नहीं देखा है तो आपको लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और दोस्तों मैंने पार्ट पाँच तक आपको बताया था कि नेत्र क्या होते हैं, रेटिना क्या होती हैं, परितारिका क्या होती हैं, उसके बारे में पूरा वर्णन दिया था और साथ ही साथ चित्र के माध्यम से हमने समझाने का प्रयास किया था। और पिछले, पिछले पार्ट में यानी कि पार्ट छः में मैंने आपको कुछ दस क्वेश्चन, महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दस बताए थे। आपने उम्मीद करता हूँ आपने वो देखा होगा और याद भी कर लिया होगा। तो अब देखते हैं आगे के क्वेश्चन। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है इस वीडियो को लाइक कीजिए और कोई क्वेश्चन पूछना है तो इसको कमेंट कीजिए और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि अगर आप क्लास टेंथ में हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो देखते हैं, पहला हमारे ग्यारहवां क्वेश्चन है, हमने दस क्वेश्चन तक देखा था पार्ट छः में। देखते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन क्या है, सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी किसे कहते हैं? तो वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी कोई वस्तु बिना किसी तनाव के अत्यधिक स्पष्ट देखी जा सकती है, उसे सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी कहते हैं। तो सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी किसे कहते हैं? आपको सिर्फ समझना है, याद नहीं करना है। देखिए, वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी कोई वस्तु बिना किसी तनाव के अत्यधिक स्पष्ट देखी जा सकती है, उसे सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेत्र का दूर बिंदु किसे कहते हैं? तो वह दूरतम बिंदु जिस तक कोई नेत्र वस्तुओं को सुस्पष्ट देख सकता है, उसे नेत्र का दूर बिंदु कहते हैं। सुस्पष्ट माने बिल्कुल अच्छी तरह से देख सकता है, ठीक है। तो नेत्र का दूर बिंदु किसे कहते हैं? वह दूरतम बिंदु जिस तक कोई नेत्र वस्तुओं को सुस्पष्ट देख सकता है, उसे नेत्र का दूर बिंदु कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेत्र का निकट बिंदु किसे कहते हैं? अभी आपने दूर बिंदु पढ़ा, अब पढ़िए निकट बिंदु किसे कहते हैं। तो वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी कोई वस्तु बिना तनाव के अत्यधिक स्पष्ट देखी जा सकती है, उसे नेत्र का निकट बिंदु कहते हैं। ठीक है, नेत्र का निकट बिंदु किसे कहते हैं? वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी कोई वस्तु बिना तनाव के अत्यधिक स्पष्ट देखी जा सकती है, उसे नेत्र का निकट बिंदु कहते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, मोतिया बिंद किसे कहते हैं? आपने बहुत ज़्यादा ये नाम सुना होगा, तो अब आप देखिए इस किसे कहते हैं मोतियाबिंद। तो नेत्र की क्रिस्टलीय लेंस पर दुधिया और धुंधली परत का जम जाना मोतियाबिंद कहलाता है, जिस कारण दृष्टि का मंद हो जाना या नेत्र दृष्टि का समाप्त हो जाना, घटित हो जाना, शल्य चिकित्सा से दृष्टि का लौटाना संभव होता है। ठीक है, तो अब इसको स्पष्ट रूप से पढ़ते हैं, अच्छे से पढ़ते हैं, मोतियाबिंद किसे कहते हैं, ठीक है। तो पढ़िए, नेत्र के क्रिस्टलीय लेंस पर, ठीक है, नेत्र के क्रिस्टलीय लेंस पर जो होती है उसमें दुधिया या धुंधली परत का जम जाना मोतियाबिंद कहलाता है। नेत्र का जो हम क्रिस्टलीय लेंस होता है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, अगर उस पर दुधिया या धुंधली परत जम जाता है तो उसे मोतियाबिंद कहते हैं। इसके कारण दृष्टि का मंद हो जाना या नेत्र दृष्टि समाप्त हो जाना घटित हो सकता है। इसके कारण आपका नेत्र जो है आप मतलब अंधे हो सकते हैं, नेत्र दृष्टि समाप्त हो सकती है या आपकी नेत्र दृष्टि मंद यानी धीरे हो सकती है। और आगे देखते हैं, शल्य चिकित्सा से दृष्टि का लौटाना संभव है। तो शल्य चिकित्सा से यानी कि डॉक्टर के द्वारा, शल्य के द्वारा जो है आप आपकी दृष्टि को लौटाना ये संभव हो चुका है इस समय। तो मोतियाबिंद हो जाएगा, अगर आपको आँख खराब हो जाएगी तो ठीक भी हो सकती है, इसका यह मतलब है। तो मैं फिर से बताता हूँ, आपको सिर्फ समझना है, याद नहीं करना है। तो नेक्स्ट देखते हैं, जरा दूरदृष्टता किसे कहते हैं। तो आयु में वृद्धि होने के साथ साथ नेत्र की समझन क्षमता कम हो जाती है, जिसके निकट बिंदु दूर हट जाता है, जिस कारण निकट की वस्तु सुस्पष्ट देखने में कठिनाई आती है। इस दोष को जरा दूरदृष्टि कहते हैं। मैंने इसको स्पष्ट रूप से आपको पिछली वीडियो में बताया था चित्र के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विफोकसी लेंस किसे कहते हैं। तो द्विफोकसी लेंस में अवतल और उत्तल दोनों लेंस होते हैं। इसका ऊपरी भाग अवतल लेंस होता है और निचला भाग उत्तल लेंस होता है। अवतल लेंस दूर की वस्तुओं और उत्तल लेंस निकट की वस्तुओं को देखने का कार्य करते हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि द्विफोकसी लेंस क्या होता है, ये बिल्कुल सरल है। देखो, द्विफोकसी लेंस अवतल और उत्तल दोनों लेंस होते हैं। इसका जो ऊपर वाला भाग होता है वो अवतल लेंस होता है और जो नीचे का भाग होता है वो उत्तल लेंस होता है। अवतल लेंस क्या करता है, वो दूर की वस्तुओं को देखने में सहायता करता है और उत्तल लेंस निकट की वस्तुओं को देखने में सहायता करता है। अब देखते हैं प्रिज्म किसे कहते हैं। तो प्रिज्म वह पारदर्शी पिंड है जिसके दो त्रिभुजाकार आधार या तीन आयताकार पार्श्व पृष्ठ होते हैं। यह पृष्ठ एक दूसरे पर झुके होते हैं, ठीक है। प्रिज्म किसे कहते हैं? प्रिज्म वह पारदर्शी पिंड है जिसके दो त्रिभुजाकार आधार तथा तीन आयताकार पार्श्व पृष्ठ होते हैं। यह पृष्ठ एक दूसरे पर झुके होते हैं। नेक्स्ट देते हैं, प्रिज्म कोण किसे कहते हैं। प्रिज्म के दो पार्श्व पलकों के बीच के कोण को प्रिज्म कोण कहते हैं। अगर आपको ये सब बिल्कुल वर्णन पढ़ना है तो मैंने इसके लिए वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं। अब देखते हैं श्वेत प्रकाश का विक्षेपण किसे कहते हैं। तो प्रिज्म के द्वारा आपतित श्वेत प्रकाश को अव्ययी रंगों की पट्टी में विभाजित करने पर विभाजन करने को श्वेत प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं, ठीक है। फिर से इसको देखते हैं, प्रिज्म के द्वारा आपतित श्वेत प्रकाश को अवयवी रंगों की पट्टी में विभाजन करने को श्वेत प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंद्रधनुष किसे कहते हैं? ठीक है, इंद्रधनुष आपने देखा होगा, नाम सुना होगा, बहुत बार देखा होगा, जिसमें सात रंग होते हैं। तो इंद्रधनुष कहते किसे हैं? तो देखिए, सूर्य के आपतित प्रकाश को वायुमंडल में उपस्थित जल की बूंदें आप प्रवर्तित, विक्षेपित तथा आंतरिक परिवर्तन के पश्चात विभिन्न कार्यों में बांटकर प्रेक्षक की आंखों तक पहुंचाती हैं तो इसे इंद्रधनुष कहते हैं। इसको फिर से हम लोग एक बार देखते हैं। सूर्य के आपतित प्रकाश को वायुमंडल में उपस्थित जल की बूंदें आप प्रवर्तित, विक्षेपित तथा आंतरिक परिवर्तन के पश्चात विभिन्न कार्यों में बांटकर प्रेक्षक की आंखों तक पहुंचाती हैं तो इसे इंद्रधनुष कहते हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैं छोटी वीडियो इसीलिए बनाता हूँ जिससे आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाए, आपको रटना ना पड़े, आप समझ लेंगे तो ज़्यादा आसानी से याद हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको जो मैंने समझाया है अच्छे से याद हो गया होगा। अगर आपको यहाँ से ना समझ में आ रहा हो तो मैंने इसके बारे में पूरा वर्णन की वर्णन बनाया है, जिसमें अगर आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके मानव नेत्र के बारे में वहाँ पे प्लेलिस्ट है उसमें जाके देखेंगे तो चित्र के साथ मैंने बताया है। ये तो मैं छोटा-छोटा इसलिए बता रहा हूँ जिससे अगर आपको प्रश्न उत्तर लिखना हो, नोट्स बनाना हो तो आप लिख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.